बच्चों, एक राजा के सात बेटे थे। एक रात राजा ने सपना देखा कि उसके राज्य में नदी किनारे कहीं चक्की का पाट गड़ा है। उसके नीचे परियाँ रहती हैं। सपने में उसे यह भी दिखा कि वहाँ बेशुमार धन है, हीरे, जवाहरात, मोती आदि। सुबह राजा ने बड़े बेटे से कहा, तुम बहादुर हो, परियों के बारे में पता लगाओ। राजा का बड़ा बेटा आज्ञा लेकर घोड़े पर चढ़कर चल दिया परियों और धन की खोज में। वह महीनों तक जंगल में भटकता रहा, परंतु उसे चक्की के पाट का पता नहीं लगा। राजा ने एक एक करके अपने छह बेटों को भेजा, पर वे उस चक्की के पाट और परियों का पता लगाने में असमर्थ रहे। तब वे राजा के डर से जंगल में ही झोपड़ी बनाकर दिन काटने लगे। अंत में राजा ने अपने सबसे छोटे बेटे को बुलाकर कहा, तुम्हारे भाई अब तक नहीं लौटे हैं, क्या तुम कुछ हिम्मत दिखा सकते हो? छोटे राजकुमार ने कहा, जी हाँ पिताजी, आपकी आज्ञा हो तो मैं अपने भाइयों को भी ढूंढ कर ला सकता हूँ, चक्की के पाड़ तथा परी रानी का भी पता लगा सकता हूँ। राजा उसकी बात सुनकर बहुत खुश हुआ और उसकी पीठ थपथपाकर बोला, तुम ज़रूर जाओ और पता लगाओ। सबसे छोटा राजकुमार हथियार से लैस होकर घोड़े पर चल दिया। सरपट घोड़ा दौड़ता हुआ नदी के किनारे जा पहुँचा। फिर वहाँ से धीरे धीरे नदी के किनारे चलने लगा। चलते चलते धूप बहुत तेज हो गई और वह भूख, प्यास और थकान से बेहाल हो गया। तभी राजकुमार ने देखा कि सामने पीपल का एक विशाल पेड़ और एक कुआँ था। उसने सोचा, वहाँ रुककर कुछ सांस ले ले और फिर आगे चले। बस वह घोड़े से उतर पड़ा। उसने अपना भाला धरती में गाड़ दिया और उससे घोड़े को बाँध दिया। फिर उसने मेवा मिठाई निकालकर खाई, ठंडा पानी पिया और चादर तान कर सो गया। जब उसकी थकान दूर हुई, तब उसने फिर आगे चलने की ठानी। जो भाला उसने धरती में गाड़ दिया था, उसे जब उखाड़ने लगा तो वह उखड़ा नहीं। राजा के बेटे ने बहुत ज़ोर लगाया। अंत में जब उसने पूरा ज़ोर लगाया तो उसके साथ ही चक्की का पाट भी उखड़ गया। राजकुमार ने अचरज से देखा कि पाट के नीचे सुरंग थी और सुरंग में उतरने के लिए सीढ़ियाँ बनी हुई थी। सुरंग बहुत गहरी थी, पर राजकुमार डरा नहीं, तेज़ी से नीचे चला गया। महल में साफ़ बिल्लौर के फाटक लगे थे, जिनके बाहर बड़े बड़े देव नंगी तलवारें लिए पहरा दे रहे थे। अब छोटा राजकुमार डरा नहीं, वह वहाँ की बाहर देखकर बहुत खुश हुआ और धड़धड़ाता हुआ महल के अंदर घुस गया।
पहरेदार उसे देखकर अलग हट गए। भीतर जाकर उसने देखा कि मोतियों की झालर के पलंग पर एक सुंदर परी सो रही थी। उसके बाल ऐसे थे जैसे सोने के तार और आँखें ऐसी थी मानो आकाश के तारे। उन्हें देखकर राजकुमार बहुत खुश हुआ। उसने आगे बढ़कर झट से युवती की उंगली से एक अंगूठी उतार ली और अपनी उंगली में पहन लिया और अपनी उंगली का अंगूठी उसने उस परी को पहना दी। जब वह सुरंग की सीढ़ियाँ चढ़कर नदी किनारे आया तो उसे घोड़ा वहीं चढ़ता हुआ मिला। वह उस पर चढ़कर खुशी खुशी पिता के पास चला। रास्ते में देखा कि उसके छहों भाई एक कुटिया में उदास बैठे थे और उनकी दाढ़ी बड़ी हुई थी। उन्हें देखकर वह उनसे लिपटकर बड़े प्रेम से मिला और सब बातें उनसे सच सच कह दी। सिर्फ़ अंगूठी की बात नहीं कही थी। छहों भाई उसके साथ चल दिए। उन्होंने अपने मन में ठान लिया कि जैसे ही बन पड़ेगा, हम इसे रास्ते में ही कहीं मार डालेंगे। वे ऊपर से तो मीठी मीठी बातें बनाते जाते थे, पर मन ही मन अपने दांव पेच सोचते जाते थे। चलते चलते उन्हें एक कुआँ मिला। उन्होंने छोटे राजकुमार से कहा, भाई, जोरों की प्यास लगी है, कुएँ से जरा एक लोटा पानी तो खींच लाओ। ज्यों ही उसने कुएँ में लोटा डाला, त्यों ही उसके भाइयों ने उसे कुएँ में धकेल दिया और अपनी करनी पर खुश होते हुए हँसते हँसते राजा के पास आ गए। राजा अपने बिछड़े हुए बेटों को देखकर बहुत खुश हुआ और उन्हें गले लगा लिया। छहों भाइयों में से किसी ने भी छोटे राजकुमार के बारे में कुछ नहीं बताया। छोटा राजकुमार कुएँ में पड़ा पड़ा चिल्लाता रहा। ऊपर से एक साधु जा रहा था। उसने छोटे राजकुमार की पुकार सुनी तो उसे कुएँ से निकाला। छोटा राजकुमार अपने भाइयों के छल कपट से इतना दुखी हुआ कि उसी वन में कुटिया बनाकर साधु के साथ रहने लगा। पिता के पास जाने का विचार उसने छोड़ दिया। उधर परी की जब नींद खुली तो उसने देखा कि उसकी उंगली से लाल नग की अंगूठी गायब है। उसकी समझ में कुछ नहीं आया कि यह सब कैसे हुआ। जब पहरेदार ने बताया कि एक राजकुमार यहाँ पर आया था तो वह राजा के महल में पहुँची और राजा से उसने कहा, आपका बेटा मेरी अंगूठी चुरा कर ले आया है, वह कहाँ है, कृपा करके बताइए। राजा ने छहों बेटों को बुलाकर कहा, यही बेटे तुम्हारे महल में गए थे। परी ने कहा, नहीं नहीं, इनमें से तो कोई भी नहीं गया था, वह तो केवल एक ही था। राजा ने कहा, मेरा छोटा बेटा भी तुम्हारी खोज में गया था, पर उसका पता नहीं कि वह कहाँ है, शायद वह ही गया हो। राजा और उस परी ने छोटे राजकुमार को ढूँढने के लिए सारा जंगल छान डाला, अंत में वह साधु की कुटिया में मिल गया। उसके हाथों में लाल नक की अंगूठी थी। परी ने पूछा, क्या तुम ही हमारे महल में गए थे? राजकुमार ने हंसकर कहा हाँ मैं ही गया था। तब सुंदर परी ने राजा से कहा, जिसके पास मेरी अंगूठी है, उसी से मेरा विवाह होना चाहिए। राजा ने सबसे पहले अपने छह बेटों को जेल में डाल देने का हुक्म दिया और बाद में बड़ी धूमधाम से छोटे राजकुमार की शादी उस परी से करवा दी।